ये 1949 में हुआ था जर्मनी या शायद आस्ट्रिया के एक यहूदी परिवार को बंदी बना लिया गया था पहले उन्होंने माता-पिता को बंदी बनाय और फिर बच्चों को और वो उन्हें अलग-लग स्थानों पर ले गए एक लड़की जो उन दिनों 13 साल की थी और उसका भाई जो 8 साल का था उन्हें कई अन्या बच्चों के साथ रेल्वे स्टेशन ले जाया गया माता-पिता को किसी मजदूर कैमपर ले जाया गया और अब बच्चे अलग हो चुके थे सर्दियों के दिनों में उन्हें एक अमीर घर से बाहर निकाल कर एक रेल्वे प्लाटफॉम पर छोड़ दिया गया बच्चे आखिर बच्चे होते हैं वो खेलने लग गए जब वो ट्रेन पर चड़ गए और ट्रेन चलने लगी तब लड़का बोला कि वो अपने जूते प्लाटफॉम पर ही भूल गया है अब लड़की को बहुत गुस्ता आया वो तेरा साल की थी उसे सबसे अभी-भी अलग किया गया है वो हक्की बक्की है कि एक अमीर घर से यहां लाया गया है अब वो सड़क पर हैं वो नहीं जानते कि कहां जा रहे हैं आगे क्या होगा वो कुछ भी नहीं जानते हैं अब वो इतिहास बन चुका है हम जानते हैं कि उसके बाद क्या चीज़ें हुई थी पर उस समय उन छोटे बच्चों को कुछ भी नहीं पता था कि क्या होने वाला है और ये लड़का अपने जूते भूल कर आ गया है वो भी सरदियों के मौसम में तो उस लड़की ने अपने भाई के कान को जोर से मरोड कर कहा अरे बेफकूफ पहले ही मेरे उपर बहुत मुसीबत है और अब तुम जूते छोड़कर आ गये है फिर अगले स्टेशन पर उन्होंने लड़के और लड़कियों को अलग अलग कर दिया लड़के को एक जगा ले गए लड़की को किसी दूसरी जगा ले गए चार साल बाद वो एक कॉंसेंट्रेशन कैम से बाहर आई और वो अपने परिवार की अकेली जीवित सदस्य थी उसके भाई समेथ परिवार के 17 लोग बस गायब हो गए उसे कभी पता नहीं चला कि वो कहां गया वो बस कहीं गायब हो गया और उसे बस वो बाते याद रहे गए जो उसने अपने भाई को कहीं थी वो कुछ अच्छा कह सकती थी लेकिन उसने इतनी भयांकर चीज़े कहीं क्यूंकि उसके भाई ने अपने जूते खो दिये थे फिर जब वो साड़े चार साल बाद कॉंसेंट्रेशन कैम से बहार आई तो उसने एक द्रेड निश्चे किया इससे फरक नहीं पढ़ता कि मैं किस से बात कर रही हूँ मैं लोगों से इस तरह से बात करूंगी कि अगर वो मेरी उनसे आखरी बातचीत है तो मुझे आगे चल कर उसका दुख नहीं होना चाही अगर आप बस लोगों से इस तरह से बात करेंगे तो आप निश्चित रूप से कुछ अच्छा कहेंगे और आपको कैसे पता कि ये आखरी बाचीत नहीं है जो भी आपके पास बैठा है हो सकता है कि आज आप उनसे आखरी बार मिल रहे हो ऐसा हो सकता है, है न? बहुत ही सुन्दर इंसान बन गई क्यूंकि उसने तै कर लिया कि वो जिससे भी बात करेंगी वो इस तरह बात करेंगी कि अगर ये आखरी बात चीत हो तो उसे दुख ना हो उसके साथ इतनी भयंकर घटना हुई पर उसने उसे एक आशिरवाद में बदल दिया अगर आपके पास जागरुप बुद्धी हो तो आपके जीवन में जो कुछ भी होता है उसे आप अपने लिए एक महान संभावना में बदल सकते हैं या जो भी होता है आप उससे दुख पैदा कर सकते हैं है की ने? चाहे जो भी परिस्तिती हो उससे कोई फरक नहीं बढ़ता जो भी परिस्तिती हो आप उसे एक महान संभावना में बदल सकते हैं बस अगर आप उसे खुले पन के साथ देखने के लिए तयार हो जाएं तो हर चीज बदली जा सकती है जब हमारे जीवन में दुख देने वाली चीज़े होती है तो हम या तो समझदार बन सकते हैं या फिर पीडित हो सकते हैं ये हमें ही चुन्ना है ये हमें आप जाएं